कंज्यूमर कोर्ट ने अपना एक अहम फैसला सुनाते हुए एसबीआई कोर्ट के फेवर में अपना अहम फैसला सुनाया, जिसमें यह कहा कि परिवार का कोई भी मेंबर, चाहे वो पति पत्नी ही क्यों ना हो, अपना ATM Card और उसका पिन शेयर नहीं कर सकते। आइए जानते हैं क्या था ये मामला। एसबीआई का ये मामला तब सुर्खियों में आ गया जब कोर्ट ने उसके फेवर में अपना फैसला सुनाया और कहा कि अकाउंट होल्डर के अलावा कोई भी उसका डेबिट कार्ड यूज नहीं कर सकता, चाहे वो पति पत्नी ही क्यों ना हो। मामला ये था कि बेंगलुरु की एक वंदना नाम की महिला ने पच्चीस हजार रुपए का नुकसान होने पर बैंक के खिलाफ एक कंप्लेन दर्ज करवाई थी। वो महिला मैटरनिटी लीव पर थी, तब उसका पति उसका डेबिट कार्ड लेकर एटीएम से पैसे निकालने गया था। एटीएम से कैश ना निकलने पर वंदना ने कंज्यूमर कोर्ट का दरवाजा खटखटाया और आरोप लगाया कि बैंक उसके पैसे वापस नहीं कर रहा है। कोर्ट के द्वारा एसबीआई के पक्ष में फैसला सुनाए जाने से पहले ये मामला तीन साल तक चला था। कोर्ट ने आखिर में बैंक के फेवर में अपना फैसला सुनाया और उस महिला के केस को खारिज कर दिया और ये कहा कि उस महिला को अपना पिन किसी के भी साथ साझा नहीं करना चाहिए था, चाहे वो उसका पति ही क्यों ना था। डेबिट कार्ड देने के बजाय वो अपने पति को सेल्फ चेक दे सकती थी। ये फैसला इस बात को साबित करता है कि पिन साझा करना बैंकिंग रूल के खिलाफ है। ये मामला उन सभी कस्टमर्स के लिए एक लैंडमार्क है जो कि अपना डेबिट कार्ड या पिन दूसरों के साथ शेयर करते हैं। ये चेतावनी है कि सभी को बैंक के रूल्स को फॉलो करना जरूरी है, क्योंकि बैंक अपने ग्राहकों की सुरक्षा को बहुत ही ज़्यादा सीरियसली लेता है और ये फैसला सभी बैंक ग्राहकों पर लागू होता है और ये भी सुनिश्चित करता है कि अगर कोई व्यक्ति अपना डेबिट कार्ड और पिन किसी दूसरे व्यक्ति के साथ शेयर करता है और कोई भी दुर्घटना होती है तो उसकी जिम्मेदारी उसी की होगी, ना कि बैंक की। तो किसी भी तरह की समस्या से बचने के लिए अपने डेबिट कार्ड का पिन किसी के साथ शेयर ना करें, चाहे वो फैमिली का कोई भी मेंबर क्यों ना हो। और कंज्यूमर कोर्ट का ये फैसला सभी बैंकों पर और बैंक के ग्राहकों पर लागू होता है। तो होप फ्रेंड की ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।